एनके एजूकेशन चैनल पर आप सभी का स्वागत है के वीएस से न्यू वेकेंसीज रिलीज हुई है केंद्रे विद्याले संगठन से जो बाल्यवाटी का सिक्षक भरती की वेकेंसीज है जिसमें किसी पिरकार का टेट नहीं चाहिए और बहुत ही अच्छी सेलरी के साथ य के वीएस इसको स्क्रोल डाउन करते जाएंगे और आप यहां पर रीड मोर पर क्लिक करें यहां पर जितने भी इन्होंने अपने ओर्डर्स इशू किये हैं वह सभी हैं लेकिन हमें देखना है जो के वीएस के बालवाटिका के हैं वह हमें कहा मिलता है तो इस तरीके से हम इस मेंने बहां और जाएंगे और यहां पर आप यहां पर देख पा रहे होंगे यहां पर इस इसको पर किस प्रकार से हम जहां पर यह सी किस में जृट्षिकन मेन कितनी यहां नंनिधू कर सके किर्जम मुइं कर सके आप खुद उसका सर्च कर सके इसके बाद हम जाएंगे यहां पर इसको डाउनलोड करते हैं फिर यह PDF के रूप में हमें ओपन होगा यहां पर आप देख रहे होंगे केंद्रे विद्याले संगठन यहां पर इन्होंने subject opening of one section of बालवाटिका के लिए इन्होंने बताया है जो बालवाटिका के जो बच्चों का group होगा वो 5 प्लस का होगा लेकिन यहां पर तो उन्होंने जो 5 प्लस बच्चों का जो criteria किस पिरकार admission होगा वो सब है हम अपने regarding जो चीज है उसको पढ़ लेते है जिसमें professors के लिए है having síặc reach & स्थिऴंश का कहा पर कितना वेकेंस यहां पर आप देख रहे होँगेτό एक यह यहां of पर रारींजन का है जिसमें 21 दिखाई हैं हम आपको यह पर पूर यह बताएंगे कि किस परकार आप देख सकते हैं एहमदाबाद है बैंगलॉर है भोपाल है यह आप पूरा लिष्ट देख सकते हैं और आप स्क्रीन सोट ले सकते हैं मेरे वीडियो से आप स्क्रीन सोट ले लें जिससे भी आप रीजन से बिलॉंग करते हैं डेली है यह सारे आप स्क्रीन सोट ले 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 और जिस र देख सकते हैं जैपूर में 23 हैं तो इस पिरकार आप देख रहे होंगे कि यहां पर 400 लगबग 450 के करीब यह होंगी हाँ यह 450 कैनों ने पूरा दिया है यह 450 वेकंसी हैं अब इसमें हम देख लेते हैं कि किस प्रकार आप देखोगे सबसे पहले देख लीजे क्योंकि इसलिए मैंने बोला था कि आप स्क्रीन सॉट ले ले यहां पर आप जब देखेंगे कि जैसे मान लीजे फर्स्ट पर हम फोर एक्जामपल आगरा है तो यहां पिन में से भी आगरा केंट डाल दें जो भी डालेंगे आप गूगल पर वो आ जाएगा तो इसको करके देखते हैं उसमें उन्होंने कब उन्होंने अपनी डेट बताई है क्या किया है उसमें अब जैसा कि आप देख पा रहे होंगे जिसमें वो पूरा पीडिएफ दे रखा था चासो पचास स्कूल्स का तो उसमें जिस रीजन से आप बिलोंग करते हैं उसको हमने डाला फोर एक्जामपल के तौर पर हमने डाला था आगरा केंट का तो इस पे जो भी आपका रीज जाता तो उसी को डाल कर सर्च करना है तो वो आपको इसमें दिखा देगा इसके बाद आपको यह चीज ओपन हो चुकिए अब आप अनॉंस्मेंट सेक्शन में जाएंगे यह अनूंस्मेंट सेक्शन है यहां पर आप देखेंगे इन्होंने लिखा हुए क्लिक हेर टू ए चुका है क्योंकि इसमें कोई परिक्षा नहीं है और साक्षातकार सीधा साक्षातकार होना है तो यहां पर केंद्री विद्याले क्रमांक तीन आग्रा सत्र दोहजार तेइस चौबीस के लिए बालवाटे का तीन पढ़ाने है तू प्रशिक्षित सिक्षकों का पैनल बना प्रत्यक्स साक्षातकार आयोजित किया जाए गया इंटर्व्यू है बीस को यानि 20 जुलाई को इसका इंटर्व्यू है सभी पात्रव्यम इच्छक अभ्यरती प्रत्यक्स साक्षातकार है तू नीचे दिये गए लिंक से आविदन पत्र डाउनलोड कर उसे पूर्ण रू यानि आप सभी अपने आठ से दस के बीच में बीस तारीकों चले जाएं और अपने सारे डोकिमेंट्स ले जाए साक्षातकार हेतु पंजीक्रण आठ बजए से 10 बजए तक किया जाएगा पन्जीकरण पिकरिया के उपरांत साख्षातकार प्रकरिया परारम की जाएगी पहले पन्जीकरण होगा शेक्ष्यक योगता सेवा सर्थ वेतन इत्यादी कि इंद्री विद्धियाले संगठन के न्या – मनुसार होगी सेक्षक योगिता बालवाटी का टीचर के लिए ये आपका essential qualification है जिसमें है senior secondary और class 12th और its equivalent from a recognized board with at least 50% marks यानि की आपके 50% marks जो है 12th में होने चाहिए और diploma होना चाहिए in nursery teacher education यानि NTE और preschool education early childhood education program यानि DECED जिसको बोलते हैं of duration of not less than 2 years और B.Ed nursery from NCT recognized institute से ये होना चाहिए अब इसमें यानि कि आपका diploma होना चाहिए जिसको हम NTT बोलते हैं और DECED बोलते हैं और अगर B.Ed है तो nursery वाला और NCT से recognized होना चाहिए अब बात आती है जो चैनित पैनल विद्याले की website पर प्रदर्शित कर दिया जाएगा जो भी आपका चैनित पैनल होगा वो जो विद्याले की website होगा उस पर प्रदर्शित होगा इस सम्मंद में अलग से कोई सूचना पत्राचार नहीं किया जाएगा यानि कि आपको जब इसी तरीके से जब आप अपना reason open करेंगे तो वहां पर यह सभी information आपको मिल जाएगी और जैसे ही कोई भी site आपको मिलती है तो आप उसको not down करें उसका screenshot ले ले सारी information आपको वहां से मिलेगी अब इसमें यह वो जो form fill करना है यह वो form fill है जिसमें यह सारी चीज़ें आपको भरके लेके जानी है पोश्ट एप्लाइड फोर्ट जो कर रहे हैं आप फादर्स नेम हस्बेंड ने मोबाइल नंबर वगेरा सब और इसमें यह आपका examination with complete name of course के साथ है पूरा detail आपका education का जो भी पूरा जितना भी detail है कौन से क्या क्या आपने किया हुआ है कितने माक्स में किया है कितने percentage आपका बना सब है यह यहां पर आप देखेंगे intermediate BA, M.com सब दिया हुआ है इस तरीके से आपको पूरी detail आपको यहां पर भरनी होगी और लास्ट में है are you able to interact through English and Hindi बहुत yes or no यानि आप दोनों Hindi और English में दोनों में interact कर सकते हैं yes or no आपको यहां भरना होगा do you have knowledge of computer application क्या आपको computer चलाना आता है yes or no if yes then to what extent तो यह आपको पूरा detail इसमें देना यहां पर date करने और signature करने तो यह जैसे ही हमने इसमें दिखाया आप जिस भी reason से belong करते हैं और जो PDF मैंने अभी आपको दिखाया था वहां पर अपना reason देखें और उसे Google search करें आपको यह सारे कारी है क्योंकि वैससे तो मैंने इससे पहले भी आपको बता दिखेंगे तो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा जिसके लिए मैंने आपको बताया था कि बहुत जल्द ही यह वेकंसी आने वाली एतना कम समय बचेगा आप लोगों के पास और ठीक वैसा ही हुआ बहुत कम समय में उन्हों ने वेकंसी निकाल के और सीधा साक्षात कर दिया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जो आपका अपने रीजन में आप एपलाई कर रहे हैं वो तो वैल और गुड ही है 21,000 प्लस सेलरी इसमें वो दे रहे हैं किसी टैट की अनिवारियता नहीं है क्वालिफिकेशन भी आपने देख लिया है क्रिंद्रे विद्याले से यह सीधी भरती है तो यह बहुत गूड अपर्चुनिटी है और हम तो यही कहेंगे कि आपको जरूर अपलाई करना च ऐसे ही आगे कोई भी वेकेंसी आती है तो हम आपको बताएंगे और हाँ अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें वीडियो को अंतक देखने के लिए थैंक्यू थैंक्स वर वाचिंग